हेलो गाइस, हम सबको पता है कि टाटा ग्रुप में कुछ ना कुछ बहुत अच्छा चल ही रहा है, सारी ही कंपनीज बहुत अच्छे से रिटर्न्स दे रही हैं। स्पेसिफिकली स्पीकिंग, जो बिजनेसेस बहुत टाइम से परफॉर्म नहीं कर रहे थे उनके अंदर बहुत अच्छी चाल आ रही है एंड कहीं ना कहीं अब हमें दिख रहा है कि क्यों आ रही है चाल। तो हमेशा स्टॉक प्राइसेस पहले भागने लग जाते हैं फ्यूचर डिस्काउंट करके या चीज़ें समझ के, एंड उसके बाद आपको रीजंस पता चलने शुरू होते हैं बहुत केसेस में। Tata Motors के केस में ऐसा होता हुआ दिख रहा है। पैसेंजर व्हीकल का सेगमेंट अलग से spin off करना चाह रही है कंपनी, हो सकता है कि उसके शेयर्स अलग से अलॉट हो, क्या हो कैसे होगा देखेंगे, बट उसका शेयर होल्डर अप्रूवल आ गया है, which is a big big positive because now you have two divisions basically. Tata Motors का पैसेंजर व्हीकल का डिवीजन एंड कमर्शियल व्हीकल्स का डिवीजन, दोनों ही कंपनीज you know अपने बेसिस पे फोकस कर सकती हैं, अपनी ग्रोथ पे फोकस कर सकती हैं, अपनी फंक्शनिंग के ऊपर फोकस कर सकती हैं एंड कहीं ना कहीं एक स्पेशलाइजेशन और shareholders के लिए भी प्रेफरेंस हो जाएगी कि वो कौन सी कंपनी उठाना चाहते हैं कौन सी नहीं उठाना चाहते, तो वो एक बहुत बड़ा एडवांटेज हो जाएगा उनके लिए भी। तो हम देखेंगे कि Tata Motors के लिए ये कैसा रहता है अल्टीमेटली। अभी के हिसाब से तो बहुत ही अच्छा लग रहा है सिनेरियो, कोई भी दिक्कत नहीं लग रही है मुझे एंड मुझे लगता है कि आगे आने वाले टाइम में जैसा हमने Tata Motors के टारगेट्स डिस्कस करे हैं उसी हिसाब से इसे परफॉर्म करना चाहिए। ऑब्वियसली आपको अगर Tata Motors में इन्वेस्ट करना है तो मेरी रिकमेंडेशन यही है कि आप Tata Motors DVR के शेयर उठाएंगे, ना कि Tata Motors के। And DVR obviously differential voting rights का शेयर होता है। अगर आप चाहते हैं तो मैं उस पर एक अलग से वीडियो बना दूंगा कि DVR और नॉर्मल शेयर में डिफरेंस क्या है। I think अगर stock market for basics, basics of stock market, मैं कह रहा हूँ stock market for basics, stock market for beginner series जो मैंने स्टार्ट करी है जिसमें हम बेसिक्स कवर करते हैं स्टॉक मार्केट के, अगर आप लोग चाहते हैं कि उस सीरीज़ के अंदर ऐसे ऐसे टॉपिक्स भी लिए जाएं कि DVR क्या होता है, राइट्स इशू क्या होता है, तो ये सारी चीज़ें भी एक्सप्लोर करेंगे और कई चीज़ों के अराउंड जो मिथ्स हैं उनको भी बस्ट करेंगे और ये भी समझेंगे कि इन चीज़ों को प्ले कैसे करना है अपनी बेनिफिट के ऊपर। तो अगर आप चाहते हैं तो इन पे भी वीडियोस बनाई जाएंगी, वरना उसकी पहली वीडियो कल ही आई है तो उसको जाके ज़रूर देखें। उसके अंदर मैंने आपको गारंटीड तरीका बताया पैसे कमाने का। जी नहीं, कोई रिकमेंडेशन नहीं है स्टॉक की, बट तरीका गारंटीड है, जो प्रोसेस है उसका, उससे आप गारंटीड पैसा कमाएंगे बाजार से। तो उस वीडियो को ज़रूर ज़रूर देखें एंड मुझे ज़रूर बताएं कि Tata Motors के इस डिसीजन के बारे में आपको क्या लगता है। क्या आपको लगता है कि ये बेनिफिशियल रहेगा, क्या आपको लगता है कि ये एक you know gimmick है, इससे कुछ खास होगा नहीं? तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। प्लस अगर आप इन्वेस्टिंग चालू करना चाहते हैं तो डीमैट अकाउंट्स खुलवाने के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, चाहे वो फुल सर्विस ब्रोकर हो Kotak Securities जैसा, IIFL जैसा, या फिर मैं कहूँगा एक डिस्काउंट ब्रोकर हो Upstox या Angel Broking जैसा, आप सबके साथ अकाउंट्स खुलवा सकते हैं। चारों ब्रोकर्स के लिंक डीमैट खुलवाने के उनके जो हैं डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक उनके सबके दे रखे हैं। Thank you so much for watching this one, this quick update on Tata Motors, and I will see you very soon in the next video. Bye.